Pradesh Uttarakhand.
बढ़ते आगे, सोनिया गांधी rajasthan से rajya sabha चुनाव के लिए नामांकन फाइल कर चुकी हैं। नामांकन के लिए सोनिया गांधी, rahul gandhi और प्रियंका गांधी साथ पहुंचे। उनके साथ rajasthan के पूर्व मुख्यमंत्री अशोक गहलोत और छत्तीसगढ़ के पूर्व मुख्यमंत्री भूपेश बघेल भी मौजूद हैं। और बड़ी बात यह है कि सोनिया गांधी उन्नीस सौ निन्यानवे से लगातार loksabha सदस्य हैं और वर्तमान में उत्तर प्रदेश की रायबरेली loksabha सीट से सांसद हैं। लेकिन ये पहली बार है कि सोनिया गांधी rajya sabha के लिए नॉमिनेशन फाइल कर रही हैं। और बड़ी खबर लखनऊ से, यूपी में कांग्रेस से जुड़ी ये बड़ी खबर है। सूत्रों के हवाले से खबर है, प्रियंका गांधी रायबरेली से चुनाव लड़ सकती हैं। loksabha का चुनाव प्रियंका गांधी रायबरेली से लड़ सकती हैं। सोनिया गांधी rajasthan से rajya sabha का नॉमिनेशन फाइल कर चुकी हैं। कांग्रेस ने rajasthan से सोनिया गांधी को अपना उम्मीदवार बनाया है। rahul gandhi वायनाड के साथ ही अमेठी से भी चुनाव लड़ सकते हैं loksabha का, लेकिन रायबरेली से प्रियंका गांधी चुनाव लड़ सकती हैं। सूत्रों के हवाले से ये बड़ी खबर आ रही है। यूपी में कांग्रेस से ये बड़ी खबर है, रायबरेली से चुनाव लड़ सकती हैं प्रियंका गांधी। और सीधे अब आपको लिए चलते हैं, हमारे सहयोगी मोहन हमारे साथ लाइव हैं। मोहन, सोर्सेस से क्या खबर आ रही है? एक तरफ तो सोनिया गांधी ने rajya sabha से अपना नामांकन rajasthan से फाइल कर दिया है, rahul gandhi और प्रियंका गांधी को लेकर क्या बड़ी खबर है?
जी, प्रियंका गांधी को लेकर जो अभी तक जो सूत्रों के हवाले से जो खबर है कि वो रायबरेली से लड़ेंगी, उसको लेकर रायबरेली के लोगों में उत्साह भी है और उनको उनका ये मानना है कि अगर प्रियंका गांधी रायबरेली से लड़ेंगी तो निश्चित ही रूप से वो बड़ी जीत दर्ज करेंगी। लेकिन ये आने वाला समय बताएगा कि उनकी जीत किस तरह की होती है, निर्णय क्या रहेगा, ये जनता को तय करना है। लेकिन जो पार्टी है, पार्टी का ये कहना है कि चूंकि अब सोनिया गांधी rajya sabha चली गई हैं, rajasthan से आज उन्होंने अपना rajya sabha का नामांकन पत्र दाखिल कर दिया है, अब प्रियंका गांधी इस सीट से चुनाव लड़ेंगी। कांग्रेसी भी अब इस बात के लिए तैयार हो चुके हैं मानसिक रूप से कि प्रियंका गांधी को रायबरेली से चुनाव लड़ाया जाए। उनकी भी ये, उनकी ये मांग पहले से भी रही है कि प्रियंका गांधी।
बिल्कुल बिल्कुल, तो कुल मिलाकर खबर यह है कि रायबरेली से प्रियंका गांधी और rahul gandhi वायनाड के साथ साथ अमेठी से loksabha चुनाव लड़ सकते हैं। शुक्रिया आज जानकारी के लिए मोहन आपका, आप नजर बनाए रखें। फिलहाल एक ब्रेक के लिए रुकना होगा, खबरें जारी हैं।
आप देख रहे हैं News eighteen Uttar Pradesh Uttarakhand.